अगर आप देख रहे हो एक सस्ता और अच्छा ऑप्शन अपने खेत की बाड़ बनाने के लिए तो सबसे बेहतरीन ऑप्शन में आता है करौंदा। करौंदा जो होता है वो सबसे लोकप्रिय है बाड़ बनाने के लिए खेत की। आपने देखा होगी अक्सर हम अपने खेत में काफ़ी अच्छी मेहनत करते हैं, काफ़ी अच्छी क्रॉप उगाते हैं या हम कोई भी बागवानी की फसल करते हैं, लेकिन हमारी चारों तरफ की फेंसिंग ना होने के कारण काफ़ी बार जंगली जानवर का अटैक हो जाता है हमारी फसल पे और पूरी फसल को लगभग 20-30 परसेंट तक बर्बाद कर देते हैं जंगली जो जानवर होते हैं वो। तो उसके लिए जो सस्ता ऑप्शन होता है किसानों के लिए वो होता है करौंदा। महंगे ऑप्शन में तो आपके लिए कई ऑप्शन खुल जाते हैं, या तो आप तार फेंसिंग करो या फिर चेन लिंक लगाओ, काफ़ी ऑप्शन इसमें आ जाते हैं, लेकिन सबसे सस्ता और सबसे अच्छा माना जाता है करौंदा की बाड़ बनाई जाए। जो करौंदा है ये मरु गौरव वैरायटी है, जोधपुर यूनिवर्सिटी ने इसे रिलीज़ किया था और करौंदे की सबसे बेहतरीन वैरायटी मानी जाती है करौंदे की, क्योंकि इसका जो फ्रूट साइज आता है करौंदे का वो लगभग इसका फ्रूट साइज चार से पाँच से छः ग्राम तक लास्ट इसका फ्रूट साइज चला जाता है। करौंदे में नेगेटिव एक ही है कि इसको तोड़ना बहुत ही मुश्किल होता है क्योंकि इसमें होते हैं बड़े बड़े कांटे, तो फेंसिंग के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। साथ ही साथ इसकी आप प्रूनिंग करके बहुत ही अच्छी एक बाड़ की शेप दे सकते हो। पूरी जिस तरह से आप देख रहे हो इस तरह से आप इसकी दीवार बना सकते हो लगभग छः से सात फुट ऊंची, लेकिन उसको दीवार बनने में टाइम ज़रूर लगता है आपका चार से पाँच साल। अगर आपने मेहनत की तो बहुत अच्छी इसकी साइड फेंसिंग आप क्रिएट कर सकते हो अपने खेत में। ये जो वैरायटी है ये जोधपुर यूनिवर्सिटी ने रिलीज़ करी थी और काफ़ी अच्छी वैरायटी है ये। इसका जो फ्रूट आता है ये आपको मैं दिखाता हूँ, ये देखिए आप, सबसे पहले जो फ्रूट कलर होता है ये होता है ग्रीन, इस तरह का, ये देखिए। उसके बाद जैसे जैसे थोड़ा सा पकता है फिर इसका कलर हो जाता है हल्का रेड, और जैसे जैसे ये और ज़्यादा पकेगा वैसे वैसे हो जाएगा ब्लैक। ये देखिए आप, करौंदा जो पकता है वो पकता है हमारा अगस्त में जाके ये पूरी तरह से पक के तैयार हो जाता है। अभी तो अनमैच्योर्ड फ्रूट है इसलिए थोड़ा छोटा है। ये जो पौधा है हमारा, अभी आप देखिए कि तीन साल का पौधा है, तीन साल में ही लगभग इसने आठ फीट की हाइट ले ली है। तो अगर आप इसकी केयर करते हो तो बहुत ही अच्छी आपको ग्रोथ देखने को मिलती है। केयर में आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, साल में दो बार खाद दीजिए और उसके अलावा इसको एक ठीक ठाक अमाउंट में आप पानी देते रहिए तो बहुत अच्छी ग्रोथ से बढ़ेगा। उसके साथ आप स्टार्टिंग से ही इसकी कटिंग और बाड़ की शेप इसको दे के चलिए। जो आपको डिस्टेंस रखनी है करौंदे लगाने की, वो डिस्टेंस रखनी है आपको कम से कम आप इसको लगाइए, जितना हो सके हाई डेंसिटी में लगाइए आप, क्योंकि जो बाड़ है वो अगर हम ज़्यादा डिस्टेंस हमने ले लिया तो आगे चल के वो गैप क्रिएट हो जाएगा, अच्छे से फुलफिल नहीं हो पाएगा। तो आप इसको मैक्सिमम पाँच पाँच फीट के गैप पे आप पौधा लगाइए तो एक पौधा ढाई फुट इधर लेगा, ढाई फुट दूसरा उधर लेगा, तो उससे बहुत ही अच्छी आपकी चेन लिंक एक तरह की तैयार हो जाएगी। तो आप देखिए फ्रूटिंग भी इसमें बहुत अच्छी आती है। मात्र तीन साल के पौधे में कितनी शानदार फ्रूटिंग आ रही है। जितना पकेगा फ्रूट उतना ही मीठा होता चला जाएगा और ब्लैक होता चला जाएगा। साइज भी अभी ठीक ठाक बनने लग गया है और कुछ फ्रूट इसमें हल्के हल्के पकने भी शुरू हो गए हैं, जो ब्लैक देख रहे हो।
नाइन ब्रिक तक इसका शुगर परसेंट भी चला जाता है, तो मिठास भी इसका काफ़ी अच्छा और बेहतरीन हो जाता है। सबसे रिच सोर्स है विटामिन सी का ये, और आपका जो मेन इसका कार्य है आपकी खेत की जो बाड़ एक तरह से क्रिएट करना, वो उस काम को ये बहुत ही बेहतरीन ढंग से फुलफिल आपकी कर देगा। इसका आपको प्लस पॉइंट ये रहेगा, एक तो आपको सस्ता पड़ेगा, दूसरा ये आपको कि आपके फ्रूट जो है इसकी मार्केट में काफ़ी अच्छी डिमांड रहती है और आप इनको तोड़ के इजीली बेच भी सकते हो। तोड़ना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है क्योंकि कांटे होते हैं, फ्रूट छोटा है, लेकिन इसकी मार्केट में हमेशा डिमांड बनी रहती है। इसके बाद जो आती है इसका प्रोडक्शन। प्रोडक्शन जो आता है इसका, अगर मैच्योर्ड प्लांट है तो लगभग 35 से 40 किलो तक ये आपको मैच्योर्ड प्लांट से आपको इसकी फ्रूटिंग मिल सकती है। इसके अलावा इसका अचार में काफ़ी अच्छा यूज़ है, अचार की भी बहुत अच्छी डिमांड रहती है। तो ये मल्टीपर्पज़ आपका हो सकता है अगर आप इसे बाउंड्री पे या साइड फेंसिंग में इसका यूज़ करके वॉल क्रिएट कर रहे हो तो। करुंदे की जो आपको वैरायटी का चयन करना है वो आप याद रखिए कि मरु गौरव ये वैरायटी है, बहुत अच्छी वैरायटी है, इसी वैरायटी का चुनाव करें। इस वैरायटी में आपको दो तीन फ़ायदे जो सबसे अच्छे हैं वो, वो भी मैं आपको जल्दी जल्दी बता देता हूँ। प्रोडक्शन बहुत अच्छा है, फ्रूट साइज़ बहुत अच्छा है, मिठास जो है वो नाइन ब्रिक्स है तो वो मिठास भी बहुत अच्छी है, और इसकी जो ग्रोथ है वो काफ़ी शानदार है। जो ग्रोथ है वो ग्रोथ ही हमें चाहिए साइड फेंसिंग के लिए, तो काफ़ी अच्छा ये वैरायटी मानी जाती है। तो इस प्रकार के आप पौधे लगाइए अगर आपका बजट कम है तो। धन्यवाद।